नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले मेरी ओर से आप सभी को भारतवर्ष के चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जैसा कि आप सबकी नॉलेज में है कि माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा कल यानी 13 अगस्त 2020 को एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया जिसका नाम दिया गया transparent taxation honouring the honest. और इसकी तीन मुख्य बातें हैं दोस्तों। पहला फेसलेस असेसमेंट, दूसरा फेसलेस अपील और तीसरा टैक्सपेयर्स चार्टर। तो आज की इस वीडियो में सर मैं आपके साथ टैक्सपेयर चार्टर के विषय में एक डिस्कशन करने जा रहा हूं। देखते हैं हमारी आज की इस वीडियो के कवरेज क्या-क्या है। तो आज की वीडियो के कवरेज में सर शामिल है genesis को समझना कि टैक्सपेयर चार्टर का उद्भव यानी कैसे ये पर्टिकुलर टैक्सपेयर चार्टर की कहानी की शुरुआत हुई। Why taxpayers charter and what is its aim, taxpayer charter क्यों आया सर, इसका क्या उद्देश्य है, what are your rights according to this charter. Bharat सरकार ने सर कुछ चार्टर के थ्रू राइट्स देने की बात करी है, वो राइट क्या है, हमारे लिए उनकी क्या इंपॉर्टेंस है, and what are your obligations according to this charter. As an assessee मेरे ऊपर इस चार्टर के थ्रू क्या-क्या ऑब्लिगेशन दिए गए हैं उन्हें भी समझना मैं जरूरी समझता हूं। तो मैं ये सारे विषय सर आज की इस वीडियो के थ्रू आपके सामने रखने का प्रयास करूंगा। genesis यानी सर ये जो टैक्स पेयर चार्टर की बात हम कर रहे हैं ये कहां से निकल करके आई, क्यों इसका उद्भव हुआ, तो इस पर मैं आपके सामने ये बात रखूंगा। माननीय वित्त मंत्री महोदया ने अपने लास्ट बजट भाषण यानी बजट 2020 में ये घोषणा करी थी कि हम assessee और डिपार्टमेंट के बीच में एक और आपसी विश्वास जोड़ने के लिए, assessee के हरासमेंट को कम करने के लिए टैक्स पेयर चार्टर लेकर के आ रहे हैं। और इसी संदर्भ में इनकम टैक्स एक्ट 1961 में स्पेसिफिकली एक section 119A insert किया गया जिसमें यह स्पष्ट मैंडेट है, बोर्ड यानी CBDT shall adopt and declare a taxpayers charter and issue such order, instruction, direction और guidelines to other income tax authority as it may deem fit for administration of such charter. तो भारत सरकार ने सीबीडीटी को ये अधिकार दिए हैं कि वो टैक्स चार्टर लेकर के आए और अब सर ये टैक्स चार्टर आ चुका है। इस टैक्स चार्टर के क्या मुख्य बिंदु हैं ये मैं आपके सामने लाने की कोशिश करता हूं। तो जैसा मैंने शुरू में बोला था दोस्तों कि why taxpayers charter and what is its aim, कि टैक्स पेयर चार्टर क्यों आया सर और इसका एम क्या है। तो सबसे पहली बात, taxpayer charter is meant to explain what you can expect from income tax department and what is expected from you, that is as an assessee. यानी मैं एक करदाता के रूप में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से क्या एक्सपेक्टेशन रख सकता हूं और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट मुझसे क्या-क्या एक्सपेक्टेशन रख सकता है, इस कॉन्टेक्स्ट में सर इस चार्टर को लेकर के आया गया है।
और ध्यान से सुनिएगा सर, इस टैक्स पेयर चार्टर में एक एम की भी बात की गई है, यानी एम लिखा है। वो एम क्या है दोस्तों? The aim of the charter is that of nurturing the relationship between revenue departments and the community that they serve, यानी assessee, a relationship of mutual trust and respect. We want, we यानी डिपार्टमेंट यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कह रही है, we want to provide you with a service that is fair, efficient and that makes it easy for you to get the things right. ये सरकार ने अपना मंतव्य यहां पर स्पष्ट किया। आगे सरकार क्या बोल रही है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। Yet we also want to be firm with those who try to avoid their obligations to the detriment of the rest of the community which we all form part of. यानी ऐसे लोगों को भी नहीं छोड़ा जाएगा सर जो किसी न किसी प्रकार से अपने ऑब्लिगेशन देने से, इनकम टैक्स लायबिलिटी या अदर टैक्सेस देने से बचने की कोशिश करते हैं। यानी ऑनरिंग द ऑनेस्ट, जो ऑनेस्ट है उसको आप ऑनर करिए, उसके हितों की रक्षा करिए, और जो ऑनेस्ट नहीं है सर उसके साथ में जो डिपार्टमेंट की रिकवरी के प्रयास किए जा सकते हैं वो प्रयास किए जाने का मंतव्य यहां पर प्रकट किया गया है। अब देखिए दोस्तों, what are your rights according to the charter? As an assessee, एक करदाता के रूप में इस चार्टर के थ्रू मुझे क्या-क्या अधिकार स्पष्ट रूप से प्रदत्त किए गए हैं, दिए गए हैं। Right to be treated with fairness and impartiality, मेरे साथ बिल्कुल फेयर और बिना किसी प्रकार से भेदभाव किए ट्रीटमेंट किया जाएगा Income Tax Department द्वारा, उसके अधिकारियों द्वारा। Right to be treated as honest and tax compliant unless there is evidence to the contrary. जब तक मेरे विरुद्ध कोई विपरीत साक्ष्य नहीं है डिपार्टमेंट के पास, तब तक ये माना जाएगा कि मैं एक ईमानदार करदाता हूं और मैंने जो भी टैक्स कंप्लायंस मेरी ओर से करनी थी वो निश्चित रूप से कर दी है। राइट ऑफ सर्टेनिटी, मेरे संदर्भ में जो इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के पास में है, मेरे संदर्भ में जो टैक्सेशन के ट्रीटमेंट Income Tax Department लेना चाह रहा है, उनके संदर्भ में एक सर्टेनिटी Income Tax Department मुझे प्रोवाइड कराएगा। Right for assistance and information from tax department, न केवल सर Income Tax Department मुझसे असेसमेंट के थ्रू डिमांड्स रिकवर करने का काम करेगा, बल्कि जहां मुझे किसी प्रकार की Income Tax Department की सहायता की आवश्यकता होगी मुझे वो सहायता दी जाएगी, और Income Tax Department के पोजीशन में मेरे से संबंधित जो सूचना होगी यदि मैं मांगूंगा तो वो सूचना भी मुझे दी जाएगी। Right to pay no more than correct amount of tax, जितना मुझे वास्तव में टैक्स देना है उससे ज्यादा मुझ पर टैक्स नहीं लगाया जाएगा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है सर। यानी मेरे साथ जस्टिस होगा। मेरा असेसमेंट करते समय आईटीओ महोदय न केवल उन बातों को ध्यान रखेंगे जो Income Tax Department के लिए बेनिफिशियल हैं, बल्कि ऐसी बातें दोस्तों जहां पर मुझे कोई बेनिफिट मिलना चाहिए और वो बेनिफिट नहीं दिया गया, वो बेनिफिट भी Income Tax Department मुझे देने के लिए लाइबल होगा। ऐसा मैं इस चार्टर के सोल के रूप में समझता हूं। Right not to be subjected to retrospective taxation. बहुत सी बार सर ऐसे इशू उठते रहे हैं कि भारत सरकार पीछे से लॉ को अमेंडमेंट करके हमारे पर टैक्स लगाती है विशेष परिस्थितियों में, तो भारत सरकार ने इस चार्टर के थ्रू स्पष्ट बोला है कि हम आप पर रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन नहीं लगाएंगे। Right to minimise compliance cost, आपकी जो इनकम टैक्स कंप्लायंस की कॉस्ट होती है उस कंप्लायंस की कॉस्ट को भी मिनिमम करने का प्रयास किया जाएगा, ऐसा भारत सरकार ने एक राइट के रूप में आपको यहां पर एश्योरेंस दिया है। कुछ और राइट्स की बात चर्चा मैं यहां पर करता हूं दोस्तों आपके साथ में। Right to be advised and represented by any person on taxation matter. As an assessee आपका ये राइट है कि आपको Income Tax Department से जब किसी मैटर पर चाहिए हो एडवाइस मिले। ये एक बहुत बड़ी बात है सर, अब तक ऐसी स्पष्ट व्यवस्था लॉ में नहीं थी जो अब इस टैक्स चार्टर के थ्रू प्रोवाइड की गई है। मान लीजिए मेरा कोई ट्रांजैक्शन है और उस ट्रांजैक्शन के प्रति मैं टैक्सेशन एस्पेक्ट पे क्लियर नहीं हूं, तो मैं Income Tax Department को पहुंचूं और उनको बोलूं साहब मैं ये पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन करने जा रहा हूं, क्या मेरे ऊपर टैक्स लायबिलिटी लगेगी, हाँ या ना, लगेगी तो कितनी। ये एक बहुत बड़ी बात मुझे इस पर्टिकुलर चार्टर के थ्रू आती हुई दिख रही है। Further, right to be advised and represented by any person on taxation matter. जब मुझे किसी टैक्सेशन मैटर पर खुद को रिप्रेजेंट करना है तो मैं किसी assessee, assessee के रूप में किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट के थ्रू, किसी टैक्स एडवोकेट के थ्रू, किसी अधिकृत प्रतिनिधि के थ्रू अपने आप को प्रस्तुत करने का राइट रखता हूं। Right to appeal and review, ये एंड रिव्यू मैंने दोस्तों अपनी ओर से जोड़ा है क्योंकि जब मैंने यह डिटेल पढ़ी तो मुझे समझ में आया कि न केवल Income Tax Department ये मानता है कि हमारे किसी ऑर्डर पर आपको कोई परेशानी है तो आप अपील में जाएं, बल्कि आप अगर चाहें तो हमें रिव्यू की भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं। अभी तक सर इनकम टैक्स लॉ में रिव्यू का कोई स्पष्ट प्रावधान नहीं था, लेकिन अगर मैं चार्टर की भावना से चलूं तो चार्टर कहता है सर Income Tax Department अपने ऑर्डर्स को रिव्यू करने का भी एफर्ट करेगा क्योंकि ये आपका राइट है। Right to privacy and confidentiality of information we hold about you. Bharat सरकार ये कह रही है कि एज एन assessee आपकी जो जानकारी हमारे पास है हम उसकी प्राइवेसी को और हम उसकी गोपनीयता को मेंटेन करेंगे। Right to know what information we hold about you. Income Tax Department के पास में हमारे संदर्भ में कौन-कौन सी सूचना है वो सूचना भी जानने का मुझे एक अधिकार है। ये बहुत इंपॉर्टेंट राइट है दोस्तों, क्योंकि अब तक जब 147 में असेसमेंट होता है तो मैं पूछता रहता हूं साहब बताइए क्या रीजन टू बिलीव है जिसके बेसिस पर आपने असेसमेंट खोला, और Income Tax Department mute रहता है, कहता है भाटिया जी रिटर्न भरो तब बताएंगे।
अब सर लॉ बड़ा स्पष्ट कह रहा है कि बोला हाँ साहब, आपके संदर्भ में जो इंफॉर्मेशन हमारे पास में है हम आपको बताएंगे, इसके लिए आपका राइट है। जैसे 26 एएस में सर मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी रिवाइज्ड अवतार ऑफ फॉर्म 26 एएस, उसमें भी Income Tax Department आपके साथ में बहुत सारी सूचनाएं शेयर करेगा। कहने का मतलब यह है सर, Income Tax Department का चेहरा अब तक जो हमारे सामने रहता था अब वो बहुत हद तक बदलने वाला है इस टैक्स चार्टर के थ्रू, ऐसा मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूं, क्योंकि भारत सरकार का एक स्पष्ट मैंडेट आता दिखाई दे रहा है Income Tax Department के लिए that they need to honour the rights which are given to the assessee. What is further right? Right for the licit arrangement of your tax affairs that minimize the tax liability. यानी मैं किसी वैधानिक तरीके से अगर अपने टैक्स अफेयर्स में टैक्स लायबिलिटी को मिनिमाइज करना चाहता हूं तो ये डिपार्टमेंट इसे गलत दृष्टि से नहीं देखेगा, उसको ऑनर करेगा और एज अ राइट मुझे वो प्रिविलेज मिलेगी। Right to request a payment plan, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों। आज अगर मेरे ऊपर कोई डिमांड बनी मान लीजिए 10 लाख की, मैं नहीं दे सकता, Income Tax Department मेरे खाते सीज कर देता है। फिर मैं रोता फिरता हूं इधर उधर के साहब मेरा खाता छोड़िए, मेरे पास 20% भी जमा कराने के लिए नहीं है, हो सकता है कोई सीनियर अथॉरिटी को दया आ जाए मेरी बात पर, लेकिन सर ये जो चार्टर है बड़ा स्पष्ट कह रहा है, आप आइए एक पेमेंट प्लान पे हम साथ चर्चा करिए, हम वो पेमेंट प्लान की अवलोकन करेंगे, आपके साथ वो पेमेंट प्लान एग्री करेंगे। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात सर कि इस पेमेंट प्लान के हिसाब से जो आपका एक्सटेंडेड पीरियड है उस पर 0.75%, अभी 1% ब्याज लगता है दोस्तों, 0.75% का ब्याज लगाएंगे, तो ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण डेवलपमेंट है। And right to complain about our services, behaviour and action, बहुत बढ़िया सर, भारत सरकार स्पष्ट कह रही है कि अगर आपको Income Tax Department की किसी सर्विस, बिहेवियर या एक्शन पर कंप्लेंट है तो आपको हम स्पष्ट रूप से कंप्लेंट पोर्टल देंगे, कंप्लेंट एड्रेस देंगे, आप वहां कंप्लेंट दाखिल करिए, हम आपको उस कंप्लेंट का रिड्रेसल देंगे। ये जनता के प्रति एक बहुत अकाउंटेबल होने का विषय है सर, और मैं निश्चित रूप से यहां पर प्रशंसा करता हूं कि भारत सरकार ने टैक्स चार्टर के थ्रू ये बातें स्पष्ट करने का एक सफल प्रयास किया है। ये जो 14 राइट्स दोस्तों मैंने आपके साथ में पढ़े अभी, और आगे मैं ऑब्लिगेशंस की भी बात करूंगा, ये मैंने केवल टाइटल पर बात करी है, इनके अंदर और डिटेल में लिखा है, और मैं आपके रेफरेंस के लिए केवल एक राइट को पढ़ रहा हूं, right to be treated with fairness and impartiality. देखिए गवर्नमेंट उसमें क्या-क्या लिख रही है। We will, यानी भारत सरकार क्या-क्या करेगी सर, भारत सरकार जरा ध्यान से देखिएगा, treat you with courtesy, consideration and respect, बहुत बढ़िया sir. Behave with integrity and honesty, Act impartially and professionally, make fair and equitable decision in accordance with law, resolve your concerns, problem or complaints fairly and as quickly as possible and respect your EU freedoms. मेरे को भी सर EU फ्रीडम पर बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं है, लेकिन मैं ये मैसेज समझ पाया हूं कि भारत सरकार बड़ी स्पष्ट बात कर रही है। हालांकि भारत सरकार को यह स्पष्ट करना चाहिए EU फ्रीडम्स क्या है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं यहां स्पष्ट कहता हूं कि जो मैसेज निकल करके आ रहा है दोस्तों वो क्या है कि ये जो राइट्स हैं, इन हर राइट के अंदर क्या-क्या क्लैरिटी सरकार दे रही है वो हमारे लिए महत्वपूर्ण है। और हमारे लिए इस संदर्भ में सर जब भी आपका कोई मैटर Income Tax Department के पास में अटका है, आप निश्चित रूप से सर टैक्स चार्टर का प्रयोग करें। अगर अथॉरिटी आपके टैक्स चार्टर के उल्लंघन में बिहेव कर रही है तो आप उस अथॉरिटी को टैक्स चार्टर दिखाएं कि साहब आप टैक्स चार्टर के उल्लंघन कर रहे हैं, और कल अगर वो अथॉरिटी नहीं मानेगी तो उसकी सीनियर अथॉरिटी नहीं तो अपीलेट अथॉरिटी हमारी बात को सुनेगी, ऐसा मेरा मानना है। जिस प्रकार दोस्तों मैंने आपके साथ आपके राइट्स की बात करी, उसी प्रकार से भारत सरकार इस टैक्स पेयर चार्टर के थ्रू कुछ ऑब्लिगेशंस भी हमारे ऊपर दे रही है, और ये छह मेन ऑब्लिगेशंस हैं। टू बी ऑनेस्ट, यानी भारत सरकार के प्रति, भारत देश के प्रति हमें ऑनेस्ट रहना है। ऑनेस्ट मीन्स अपना टैक्स जो भी प्रॉपर बनता है वो जमा कराना है, वही डिडक्शन क्लेम करने हैं जो वास्तव में हमें अलाउबल हैं, जो हमने वास्तव में कंट्रीब्यूट किए हैं। साथ ही साथ to be compliant and cooperate when you deal with the Income Tax Department. जब आप Income Tax Department के साथ डील करते हैं तो आपको कंप्लायंसेस करनी है, आपको Income Tax Department के साथ इंक्वायरीज में कॉपरेट करना है। To keep proper records in accordance with the law, जो भी लॉ के हिसाब से सर आपको vouchers, books of account document, proof of investment maintain करने हैं, आप वो प्रॉपर रिकॉर्ड्स अपने पास मेंटेन करेंगे। To file proper and complete tax document and effect payment by the statutory due dates. बिल्कुल सही बात है सर, जो भी मुझे टैक्स डॉक्यूमेंट जमा कराने हैं टाइम टू टाइम वो मैं जमा कराने के लिए लाइबल हूं, और जो मुझे स्टेचुटरी ड्यूज पेमेंट करने हैं टाइम टू टाइम मैं उन्हें जमा कराऊंगा। To inform the tax department about changes in the circumstances, मेरी परिस्थितियों में कोई चेंज हो गया, मैं रेजिडेंट टू नॉन रेजिडेंट हो गया, नॉन रेजिडेंट टू रेजिडेंट हो गया, मेरी फर्म का डिसोल्यूशन हो गया, मेरी कंपनी का लिक्विडेशन हो गया, ये सब जानकारी जैसा इनकम टैक्स लॉ मांगता है समय समय पे मुझे देते रहना है। To know the tax responsibilities and consequences of non compliance, मुझे मेरी टैक्स रिस्पॉन्सिबिलिटीज को प्रॉपर समझना है दोस्तों, और यदि मैं टैक्स रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं निभाता तो मुझे ये पकड़ होनी चाहिए, because ignorance of law is not an excuse.
यदि मैं इनकम टैक्स की अपनी लायबिलिटीज को कंप्लाई नहीं करता तो मुझे पता होना चाहिए कि मुझे क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ सकते हैं। तो अगर आप कंपेयर करें सर, 14 राइट्स भारत सरकार दे रही है, 6 ऑब्लिगेशंस आपके ऊपर डाल रही है, as such assessee appears to be in a beneficial mode. The only message is, if you are an honest person, then income tax department is not going to harass you. And this is the classic thing which I can say is a very good take from this tax charter. हालांकि दोस्तों, समय बताएगा कि ये टैक्स चार्टर को भारत सरकार इन स्पिरिट कितना इंप्लीमेंट कर पाती है, लेकिन अगर मैं मंशा पर बात करूं सर, तो निश्चित रूप से टैक्स चार्टर एक अच्छा एफर्ट है, स्वागत योग्य एफर्ट है। अंत में दोस्तों मैं ये कहना चाहता हूं कि भारत जैसे विशाल देश में जहां 130 करोड़ प्लस की हमारी जनता है, माननीय प्रधानमंत्री जी का बयान है कि उनका ये कहना है, रादर मैं बयान वर्ड तो नहीं यूज कर सकता, कि केवल 7 करोड़ लोग रिटर्न भरते हैं और 7 करोड़ लोगों में से भी सर केवल 1.5 करोड़ लोग हैं जो इनकम टैक्स पेयर्स हैं। तो ऐसी परिस्थिति में सर भारत सरकार यदि ये अपेक्षा करती है कि जो भी हमारे टैक्स पेयर्स हैं वो ऑनेस्टली अपने टैक्स का भुगतान करें, क्योंकि अगर वो ऑनेस्टली अपने टैक्स का भुगतान करते हैं तो ऐसी परिस्थिति में भारत सरकार उन्हें एक ट्रांसपेरेंट टैक्सेशन रिजीम देना चाहती है, भारत सरकार ऑनरिंग द ऑनेस्ट करना चाहती है, तो क्यों ना हम भी अपना हिस्सा, अपना प्रॉपर टैक्स कंप्लायंस करें और भारत की उन्नति में सहभागी बने। तो इन्हीं पर्टिकुलर शब्दों के साथ सर मैं आज के डिस्कशन को यहां समाप्त करता हूं। मुझे सुनने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।